तो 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 आज हम जो है करने जा रहे हैं क्या करने जा रहे हैं आज आज इंपरिकल फार्मुला के जो है प्रोब्लम करने जा रहे हैं क्या करने जा रहे हैं आज हम करने जा रहे हैं आज हम करने जा रहे हैं इंपरिकल फार्मुला के प्रोब्लम को सबसे पहले जो है हम प्रोब्लम लिखते हैं तो सबसे पहले प्रोब्लम लिखते हैं तो सबसे पहले कोश्चन किता क्या है किता है क कि कि तोटी 4.24 ग्राम 4.24 ग्राम और 4.24 ग्राम अफ न ओर गनीककंपाउंड और एन ओर गनीक कंपाउंड क्या कह रहा है कि 4.24 ग्राम आफ एन ओर्गेनिक कंपाउंड कंटेनिंग और्गेनिक कंपाउंड कंटेनिंग कारवान हाइड्रोजेन एंड ओक्सिजन तीनी कंपाउंड ओन कंप्लीट कंपेशन ओन कंप्लीट कंपेशन के लिए क्या करते हैं कंप्लीट कंपेशन के लिए हम जो कंपशन चूब में उसे करते हैं और उसमें पाज जो एक आर्वार्ट तो जब इसकी कम्बिर कमशन करते हैं तो यह क्या करते हैं हमें क्या देते हैं गे वर इतना परसंट कार्बन डायक्सेट गा तो फोटा यह क्या देते हैं हमें कंबेशन में यह हमें देते हैं कार्पंड एकस्याड है कितने इस लाइन फॉपाइब वाटर अब आपको पता है वाटर को उब्सोंब करने के लिए हम में क्या लगाते हैं वो कल भी पता है मैंने मेडेशिंप पर किलो लगाते हैं किसलिए वाटर को करने के लिए तो यह मेगनेश्यम यह आप याद कर रहे हैं आपको जो है यह फार्मूला पुछा जा सकता है पर किलो रेट फॉर वाटर और के ओएच फिफ्टी परसंड पर कार्बन डायये तो किसको करता है कि यह करता कर्बान डाययोक्साइड को फाइंड Province क्या फाइंड करना है फाइंड अम्परिकल लुक्र फार्मूला अ एड ना ऐसे मैध बारिक्ल फार्मूला अब बाढ़िक़िला भी मैं आपको पड़ाऊँगा तो ये भी इसमें आजायगा और मासब कंपाउंड कैने ये चीज्ज आपको जहन में एक मॉलीकुलर मास of compound तो molecular mass of compound is a 60 तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि molecular mass of compound भी हम से पूछा जा सकता है तो आगे काम आएगा तो चले अब देर नहीं करते हैं इसे solve करते हैं तो solve करते हैं सबसे पहला step सबसे पहला step जो है कल मैंने आपको पढ़ा है वो है determination of elements आपास हो गई कारबान है हाइडोजन है और आक्सीजन अब इस टेप नंबर जो सेकिंड ले वो फस्ट आएगा वो कौन सा है के find out masses of elements step number one find out masses of elements अब क्या करते हैं find out करते हैं मास करने के लिए हमारे पास जू एक फार्मूला होता है जो आपको याद करना है अब मासाफ कर बांड के लिए हमारे पास फार्मूला है मास ऑफ कारबान के डिटर्मीनेशन के लिए हमारे पास एक फार्मूला है तो यह चीज़ें आपको याद रखने हैं वह कौण सा है कि बन उल्द कारबान लिए न मोल अफ कारबान इस दिवाइड बाइड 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 वन मौल आफ of carbon dioxide in multiple sample carbon dioxide कि हमें किसका मास वालुकरन का मास मालुकरन करना है कार्बन का काशना मास हम कहां से मालुम करेंगे कार्बन डिया है फर्बन कार्वन 鉑बन डियूछाइड में दिया हुए इस प्रोब्लम में तो यह फार्मृला पकार्वन से मालूम करने के लिए तो यह फार्मूला आपको ढहना भाते हैं कि मास अध्यूज़ MI पहले मात मौल मका अब देखिए कि राइप a और यह पता होगा 12 ओद आप कर्बंद का मास 12 राम है तो उसका में अज हुझ ब्राइप पर प्रोब्लम में दिया हुआ है तो कितना दिया हुआ है इस पॉइंट टू वन अब इन्हें सबको जब आप करेंगे किसे कल्कुलेटर में से जब आप इन्हें सब करेंगे तो हमारे पास जवाब आएगा वह क्या आएगा क्लर्म वाएगा 1.69 है यह से हमारे पास कारब हमारे पास कारब का यह रहीं वहानों यह में ग्रहानों को ही मांसमे आते हैं मासमे मास आफ हाइडोजन मालूम करने के लिए टो ll दो मॉल फ ऐच्छ औरक्ष यह वाटर mental Heart में हाइडोजन के कितने मॉल होते जोह मोल होते हैं किए तहना कि और डिवाइड करेंगे भेंगे हैं किस से फर उन मॉल आफ वाटटर से और मल्टिप्लाइ करेंगे मास अब चलें से करतें अब दो मॉल आफ हैट्रोजन का ग्राम कितना होगा डो होगा क्यिक ट्वाइर करें इनका वाटर का जो परसंट है टू-पाइट-फाइफ व्र ग्राम तो जवाब क्या आएगा हमारे पास जो जवाब इसका आएगा वह आएगा जीरो पॉइंट टू एट ग्राम आफ यह आप कर लें आप क्या करेंगे आप जो है दो मोला वाटर के जो है कंप्लीट जो हैं उसके ग्राम लिखेंगे मतलब 2.008 और वाटर का कितना होता है 18.001 यह होता है यहां पर ज़रूत नहीं है मगर मालूम कर सकते हैं वह कैसे मालूम करेंगे देखें मास आप ऑक्सिजन मालूम करने के लिए दूसरा फार्मुला है मास आप ऑक्सिजन मालूम करने के लिए हमें एक चीज़ चाहिए होगी मौस आफ अब मास आफ उक्सीजन में मालूम करना है अब मास आफ उक्सीजन कैसे मालूम करेंगे मास आफ कंपाउंड कैसे करेंगे मास मास आफ कंपाउंड को क्या करेंगे मास आफ कंपाउंड को माइनस करेंगे किसके साथ माइनस करेंगे मास कंपाउंड को माइनस करेंगे मास आफ कारबान एंड माफ पिलस मास आफ वाटर मास आफ कारबान पिलस मास आफ हाइड्रोजन है है तो एसे मालूम करते हैं मास आप निखा हुआ है अब मास तो इस आप लिखते हैं मास आप कमपाउंड ए 4.24 माइनस मास आप कारबाना में दिया हुआ है निकाला हमें भी 1.69 अब इसे पिलस करेंगे 0.28 से अब जो इन दोनों का जवाब आएगा उसे माइनस करवाएंगे इसे तो आक्सीजन का जो है हमारे पास मास आजाएगा तो अब हम आते हैं स्टेव नंबर टू पे तो यह था इस्टेव नंबर बन क्या था यह था इस्टेव नंबर वन अब इस्टेव नंबर टू पे आते हैं वह क्या है वह है फाइंड आउट परसंटेज ऑफ एलिमेंट तो इस्टेव नंबर वन आप नोट करते जाएं मैं ज कि इस पर आते हैं इस्टे नुबर इस्टे नुबर टू क्या है फाइंड आउट परसंटेज उफेलिमेंट आप डारेक भी कर सकते हैं जिसमें आपको मास निकालने की जरूत नहीं पड़ेगे सिर्फ परसंटेज से आगे जो आप जा सकते हैं बिल्कुल डारेक इस्टेब फार्मूला जो भी मैंने आपको बताया था अब वह फार्मूला क्या है प्याइब परसंटेज ओफ एलिमेंट परसंटेज ओफ एलिमेंट अब परसंटेज और फार्मूला वह है कि मास अव एलिमेंट डिवाइड बाइग मास आफ कंपांड क्या है वेटा मास आफ एलिमेंड है डिवाइड बाइग मास आफ तो यह बता है वेटा परसंटे जाओ है अलिमेंड का प्रसंटेज के से निकालेंगे पेले सबसे पहले मास अब अब आज पर सेटेज़ कर्भान कि ृप यह ला बेटा पार्संटेश मध्व कर्भान अब मास अधैलिमन परसंटेज कितना निकाला द। ते अभी निकला है आपको पता होग वह ऀन पॉइंंट 3 सब्सक्राइब करेंगे तो अमरे पास जवाब क्या आएगा तो जवाब हमारे पास आएगा वह आएगा थ्री पॉइंट यह आएगा इसका परसंट आब आते हैं परसंट है तो हाइड्रोजन का हमने मास कितना निकाला था मासा वेलिमेंट जीरो पॉइंट तूएट मेरे हैं इसका था तो दिरो पॉइंट फॉर फॉर पॉइंट थे टेट और जवाब अमरे पास आएगा क्या मेरत इसक्स तो यह अमारे पास ता यह अमारे पास ठास्चा परसंटेट अब बात हैं परसंट आपसे निकालेंगे वह देखने आप यह लिए मैंने oxygen अब oxygen का percentage निकालने के लिए oxygen का वो जो हमें मास निकालना पड़ेगा तो मास oxygen कैसे निकालेंगे मास हम कैसे निकालेंगे वह हमें इसे निकालेंगे कि आपको पता है कि total total mass of compound कितना होता है रोकने होता है हमारे पाथ परसंटेज्ज फें होता है हन्ड्रेइड होता है चीकझ जब भूसके गलएंगे का मैसे निकालेंगे वह निकालेंगे यह लिस्त परसंटेज अफ तना हुटा उधन कि इस और यह तो तो यह कितना होता है कि यह कितना होगा यह हमारे पास तक्रीमन हो जाएगा इससे मैंनों फॉटीटम फॉटिस खूटिए होगा खूटि सिक पॉटिस पॉटिसे बिएगा अब उसे पॉटिस नौइनस करें तो हमर पास जवाब जवाब आएगा 55.55 है कि 25.5 53.55 तो सब्सक्राइब निकले निकलते हैं इसे निकलते हैं परसंटें आप यह नोट करने आदे आपको मासिस की भी जरूत नहीं पड़ेगी डारेक आप तीसरे इस्टेट पर आ सकते हैं तो डारेक इस्टेट इसका कैसे सोलो करेंगे डारेक्ट के लिए एक फिक्स वे जूजें वह आपको याद रखनी पड़ेंगे अगर आपको परसंटेज और निकलना है डारेक परसंटेज और अगर आपको डारेक्ट निकलना है तो उसके लिए एक फार्मूला मास कर्बन डायक्साइड क्या है बड़ा मास ऑफ कार्बन डायक्साइड डिवाइड बाइड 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 मास अफ कंपाउंड डिवाइड बै मास्ट कंपाउंड मल्टि बिलाइब ट्वैलिव अपन फॉर्टी फॉर्टि बिलाइब हंडेड तो यह बेटा होता है डारेक्ट कार्बान के परसंडेज निकालने का फार्मुला ऐसे आप डारेक्ट निकाल सकते हैं तो आप आज है डारे निकालते हैं मास अभ गार्बन कितना है दिया हुआ आप देख सकते हैं बिलकुल तो वह दिया हुआ है कि वह कितना दिया हुआ बेटे वह दिया हुआ 6.21 और महास आफ कंपाउंड हमारे पास कितना है 4.42 जब इसे मल्टीपलाइ करेंगे 12.44 और तो जवाब अमरे पास आया था इस्टे वाइस इस्टे वह था 39.85 तो वह याएगा तो इससे आप जो है डारेक्ट परसंटेज निकाल सकते हैं कारबान का अब डारेक्ट परसंटेज आपको जो है हाइडोजन का निकलना है है यज कर निकलना तो उसके लिए मरक पार उस्सा फर्मुला मास of water इस जिससे आप निकाल रहे हैं उसका मास पहले लिखेंगे ते में वाच निकालना हूं क्योंकि नपरोप्नमे वाटर दिया हूँ अ क्ये होगा हमारे पास क्या ये होगा हमारे पास अब डारिक्ट तो आप जो एंप तो आप जो है कि फ्रेक्षिन में भी लिख सकते हैं अगर फ्रेक्षिन नहीं लीखना तो एसे भी लिख सकते हैं तू अपान एटीज अब आप अब करते हैं वाटर हमारे पास कतना है वह है बेटा टू पॉइंट फाइफ और डिवाइड बाइफ फोर टू इस तो जवाब इसका वही आएगा जो पेले आया था कि प्रफ़े प्रफ़ेंट इस पॉइंट इस परसट तो यह होता है बेटा डारेक्ट मेंथड इस इस चीजें आपको याद रखनी है यह एकले सकते हैं अक सी चंक था जो परने चानले में यह तो यह हमारे पास कौन सा हो गया यह हमारे लिखता हूं यहीं बे इस टेप नमबर थार्ड इस फाइंड आउट मॉल रेशो ओफ एलिमेंट अब कैसे फाइंड आउट मोल रेशो आव एलिमेंट हम कैसे निकालेंगे कपीटल होता है जो था है या एक फाइंड आउट ओमोल रेशो आवलो मेंट के लिए ए मारे पास फार्मॉलला और ते अपून सा है बिटा इस परसंटेज ओभ अइलिमेंट डवाइड आपलमिक मास कैसे मोल रेशो अब अब अभी अब औरुश्य निकालते हैं कारबान का कि तो किसका निकाल रहे हैं। अब नीकाल रहे हैं कारबान तो पर्सेंडम जाब इलीमेंट हैं सबस्क्राइब निकाला मैं निकाला यह कि कितना को कितना है थंटी 9.85 को एटोमिंग अर्बान का कितना है कितना कि इस चाहए कारवान में उसलती बढ़ां त्युक्त एटोमी-मास का・ड बान का एक कितना है कि देटा अब परसंडेज जब इसका निकलेंगे तो यह फिक्स से वेल्यू ने तो अब पॉइंटों में आपको नहीं निकलना ऐसे आगया तो इसका जो परसंडेज आ रहा है वह आ रहा है 3.32 अगर आप कल्कुलेट करेंगे तो यह कौन सा आ रहा है यह रहा है तो अब आते हैं परसंडेज अब 3.32 क्यों आपको लिखना है वह में आगे आपको बता तो देखेंगे आप मोल रेश्यो आप हाइडरोजन लेते हैं है अब हाइडरोजन का परसंडेज 6.6 1.008 जवाब क्या आएगा जवाब सेम ही आएगा 6.6 पॉइंटों में आएगा मगल यह अब आप आजाएं किस पर आप आजाएं मौल रेश्यो किसका आक्सिजन का आपको दे रहा है यहां पर लिखता हूं मौल रेश्यो ऑफ ऑक्सिजन का आपने निकाला था परसंडेज अवेलिमेंट वह था 53.55 बेटा अब अक्सिजन 16 तो इसका जवाब आ रहा है 3.34 परसंडेज आप 3.34 आ रहा है इसलिए मैंने आपको कहा था कि त्रेक्शन में लिख आगे हमको जो है इसका काम है तो यह इसका परसंडेज जा रहा है तो यह हमारे पास हो गया तीसरा अब जो था जो इस्टेब वह है सिंपलेस्ट मोल रेश्यो मोल रेश्यो मुराद यह है कि हम क्या करेंगे हम मोल जो रेश्यो हमारे पास है जो मोल रेश्यो जो हमारे पास सब्सक्राइब यहां से हम पास कौन सा हैIS उसको तो थिरी पॉइंट्रीकों को डिंटेंगे यहां से ट्रेंगे करेंगे मोल रेश वसके सारे मत इ tornado करेंगे मोल साके निकली इसारइड केशनट मोल में उस्टेंड करेंगे तो इस तो को हम कियते हैं सब्सक्राइब करें तरी बन तो सब्सक्राइब फाइंड आउट सिंपलेस्ट मोल रेशो इस टेव नंबर यादे आपको कुन था है फाइंड आउट था सिंपलेस्ट मोल रेशो अब सिंपलेस्ट मोल रेशो के मुराद क्या है आपको बता दिया अब सिंपलेस्ट मोल रेशो का फार्मूला सिंपलेस्ट मोल रेशो का फार्मूला क्या होता है मोल रेशो डिवाइड बाइ smallest mole ratio जो हमारे पास smallest mole ratio निकला आए उसको हम mole ratio से divide करेंगे smallest mole ratio हमारे पास था 3.32 इसलिए ने points में आपको में ले रहा था क्यूंकि अब 3.4 तो में त्टो में टू points का फरक है तो इसलिए मैं आपको कह रहा था कि आप points में ले हमें बिलकुर small-est चाहिए तो वह point में यहाएगा अब इसको करते हैं कर सबसे पैले निकालते हैं इस इन प्लेस्ट रेशु मॉल रेश्यो कि सिनल हो कारओ के इनने कितने निकला था Timothy अब सिम्प्लिस तिस यह अगे वह आफ्य फर बास वन अब smallest ratio of hydrogen वो था हमारे पास 6.6 divided by हमारे पास था 3.32 तो वो आ रहा था 1.89 तो उसे round of 2 ले सकते हैं उसे हम जो round of 2 ले सकते हैं क्योंकि ये इसे नहीं round of कर सकते हैं वो भी आगे मैं समझा दो सकते हैं तो को ड्रोप कर सकते हैं अगर कोई बहुत काम में 50 पॉइंट का अगर उसमें फरके तो उसमें आप राउंड आफ नहीं कर सकते हैं उसके लिए एक दूसरा में थरड़े वो भी में आपको बताऊंगा अब सिंपलेस्ट रेशो निकालते हैं हाइड्रोजन थूरए अब राउंड आफ करेंगे तो इसका भी वनना आए जाएगा जाएगा आप आप सब्सक्राइज नहीं है और हमारे पास दूसरा है है जिसका रेश्व है तू-पॉइंट-5 अब आप 2.5 को 2.5 में नहीं रखेंगे इसे हमें होल नंबर में लाना पड़ेगा तो वह कैसे लाएंगे इसे हम जो है वेल्यू से मल्टी बिलाए करेंगे तो वन को भी मल्टी बिलाए करेंगे तू से इसको भी तू से मल्टी बिलाएंगे कार्बन है एक और हाइड्रोजन है 1.33 तो इसको भी हम जो है गोल नमर में लाने के लिए अदद एक अदद से मुल्टी प्लाय करेंगे तो यह यह कार्बान थिरी और हाइड्रोजन फॉर फॉर पॉइंट समसिंग या फॉर तो इसे आपको करना पड़ेगा तो यह बिटा कि सिमालेस्ट मोल्ड एशो कि या बिटा सिमालेस्ट मोल्ड एशो के बाद अमरे पास स्टेप नमबर फाइव आता है स्टेप नमबर फाइव क्या कहता है कि फाइंड आउट दी इंपरिकल फार्मूला यहां पे करते हैं इस टेप क्या केता है फाइंड आउट इंपरीकल फार्मुला अब इंपरीकल फार्मुला कैसे फाइंड आउट करते हैं तो रेश्यों आपको पता चल गए अब क्या पता चला कि कार्बान का जो है वह है एक हाइड्रोजन है दो ऑक्सीजन है एक यह क्या बन गया तो जो बना हमारे पास तो यह बेटा इंपरीकल फार्मूला अब इंपरीकल फार्मूले के बाद हमें मालूम करना होता है आपको मैंने पढ़ाया हुआ है उसके लिए हमारे पास जो है इस टेप सिक्स फोलोगा ना पर एक है कि फाइंड आउट इंपरीकल फार्मूला मास अब कैसे मालूम करेंगे इनकी वेल्यू लिखें बिल्कुल इजी है कोई मुश्किला नहीं है सिएश टूों कार्बान वन ना मल्टी विल्लाएं वह कार्बन का इटावी नमपर कितना है टूले वह माहाद एसेंट एसें तो फिल्स तो प्लास्टू एंटीन प्लस ट्रोयल लिए तो यह आएगा है तो यह आएगा इस्टीन कि तो यह एंद आएंगा तो थाइगा तो थार्टी हमारे पास आगया एंपरीकल फारूमुला बाद आप अब हम फाइंड आउट करेंगे वेल्यू आफ एन अब विल्यू ओफ एन अब की वेल्यू के लिए भी आपस फॉर्मुला होता है यह देखें कितना लंबा परूसिद है अब एन की वेल्यू के लिए भी हमारे पास जो है रहें वह एक जो है यह फार्मुला ओहें मालीकिलर मास अ अ listed हैं भी एम्पेरिकल सूरूला मास आप मालीकिलर मास किसका दा सक्पाॉंड का तो मικά्त कम सा कितना तो यह लिखा हुआ है प्रोलम है हमेशा दिया होऊगा हमेशा थिया हुआ अ गया मॉलिकिलर्म कि ऑफ कंपाउणड इस सपने तो आजाएं करते हैं इैं बड़ा तो एन की वेल्यू क्या गयी क्या गई दो एफ है एडियो क्या गईव स desert ने के डोट करना है क्या हैrüang २ा क्या सिंस sha owner करना है अभी हमें find out करना है molecular formula अब molecular formula कैसे find out करेंगे कि find out करेंगे molecular formula को step number eight कि टोटर 9 step होते हैं पहले अलाम ने नहीं किया ऐसी भी find out मौलीकुलर फार्मुला अब मौलीकुलर फार्मुला कैसे find out करेंगे कैसे find out करेंगे molecular formula empirical formula को multiply करेंगे n से molecular formula को मालूम करने के लिए empirical formula को multiply करेंगे हम n से हैं तो कैसे पता चलेगा हमें तो देखें तो हमारे पास इंपरिकर फार्मुला है ch2o कि multiply करेंगे एंड की वेलियो दो तो जवाब आएगा c2 h4o कि c2 h4o कि इंदर भी आएगा ना बेटा तो c2 h4o 2 तो यह क्या होता है हमारे पास c2 h4o 2 क्या होता है ch3 c00h किसका फार्मुला है कल करवाए यह आपको acetic acid तो यह बिचा होता है हमारे पास acetic acid तो यह होते हैं total nine step और ऐसे होता है empirical formula का problem अब कोई मसला नहीं है यह step जो अगर आप fashion में हैं तो आप इनकी practice करें याद हो जाएंगे क्योंकि यह आपके paper में काम आएंगे अगर entry के हैं तो उसके अलावाले से मैं आगे आ रहा हूं वहां पर आपको बता हूंगा यह कि एक सेकिंड में कैसे होता है तो वह आगे आते हैं यह स्ट्रेप आम नोट करने है अब हम आते हैं एक ट्रोपी के हमरे पास molecular mass जो मैंने आपको नहीं पढ़ाया उस पे आते हैं क्या है बेटा वह है molecular mass अब हम molecular mass पे आते हैं किस पे आते हैं molecular mass क्या होता है वह एक श्रेज एक्चुल नंबर अब इसकी डेफिनेशन पे आते हैं क्या है डेफिनेशन इसकी बेटा दो फोर्मूला अब इसकी बेटा दो फोर्मूला अब टो लुस्ट क्या विश्य मुझेटन प्या जासे हीं इसकी है डेफिनेशन पे आते हैं क्या है बिडेफिनेशन अब्सल्ट की बेटा आत्विनेशन तु अब्सल्ट की बेल्सलों नंबरzą parf21 praticamente अब ballot नंबर अप्या श्या होल्य कों फक्यान जीड च्बिस्ट का क्या व सब्सक्राइब को यह माली कूल सब Dry तो मलकूल से मुराद यह है कि सब्सक्राइब इसमें पांपाल भी आ जाता है तो यह होता अब देख है अमारे किल्गिलर फॉर्मुला क्या है अले कि अनल क्या है इसरे फॉर्मुला ला लिए हमारे पास अंपर्मुला के लिए पास फार्मुला होता है इंपरिकल फार्मुला को मल्टीब लएकना एंस एंजन नमबर वह जीरो नहीं होगा वन से लेके इंड़ होगा थ्री फॉर फाय जिए इतनी हिद्ध आप ले जआ है अप उत्से होता है हमारे पास क्लाइक हम setup का फार्मूला जब आप मैंने ऑा कहीं मैंने आपको पता है इंपेरी में इसलब्स अमने का फार्मूला F got अब हम बाते हैं एक और हमारे पास good reporting है जिसमें हम कर सकते हैं कि वेलू हमें किसा प्ता चले तो यह को शयने करते हैं आप देखें एक ए दूसरा कोशन करते हैं वो एक उर्म फार्मूला पंपांड आपирकल फार्मूला और कि कम पांड थि ch2 and that the molecular mass of a compound is 42 the molecular mass of compound is 42 है अब पूछ रहा है कि find out the value of N and molecular formula find out क्या पूछ रहा है find out the value of N and molecular formula अब अगर यह एन मालूउ चालबाता लग गया यह तो इंड के से मालूं करते हैं क्या है अग्र हऊष्ट क्या है खया है टयँ क्या है यह पिकरी कल फार्म वाल है अब एंपेरिकल फार्मूला मास कार्बन बारा हाइड्रोजन टू तो इंपेरिकल फार्मूला मास भी आगे अब हम मालूम करते हैं कि एंपेरिकल फार्मूला मास क्या है बटा है एंपेरिकल फार्मूला मास क्या है अब यह कैसे होगा मालीकूलर मास हमारे पास है 42 आपको पता है एंपेरिकल फार्मूला मास हमारे पास है 14 अभी निकाला तो यह आ गया कितना थ्री तो थ्री हमारे पास आ गया क्या एंपेरिकल फार्मूला भी आ जाएगा मालीकूलर फार्मूला बिल्कुल इसी है मालीकूलर फार्मूला क्या ह तो इसे मालूम होता है एसे हमारे पास मालूम होता है एक प्रोब्लम दे रहा हूं जो आपको करके कमेंड में जो है उसके अंसर छोड़ने हैं आप करें तो वह उसके मुझे चाहिए कमेंड में तो पूस्चन नमबर वन है यह आपका जो है हो मर्क है क्यों कि आपको प्रेक्टिस करनी होगी कोश्चन नमबर वन है कि एमपरिगल फार्मुला है कि एच यह इसका अब इंपरिगा फार्मुला माली कुलर मास उस कंपार्ण का कितना है कि माली कुलर मास है ट्विटी सिक्स है और माली कुलर फार्मुला मालूं करते हैं अब भी मैंने आपको बताया है कैसे मालूं करते हैं तो माते किLS फार्मुला मालूंخ अब दूसरा सवाल नम्बर तो ग्याゃर्म वह है कि एमपरिकल फार्मुला सेंड में एच एच वह ता में माली कुलर मास उसका जोwoman मालिकुला मास मालूड मालूंग बना है कॉस्चन न। पर चुन न। नम्बर थिरी पर आजाएं। कॉस्चन न मुझ थिरी है कि एंपरीकल फार्मूला है शी-स-टू- है यह है इंपरीकल फार्मूल ऑनिकर मास है वहनने टी और कि फार्मुला मालोगा था अधिया नमबर इंपेरिकल फार्मुला जो एंपेरिकल फार्मुला क्या है च्छ थ्री ओ आधि थ्रियों प्रीओ तो आधि त्री यो मालेकिलर मास अध्यूंट को से यह च्छी टू News 10 Kate Brothers चार पांसर हमें जो चाहिए जो है just में चाहिए मिंट में évidemment does में तो यह हमारे पास हो गया क्या यह आपके पास चार कंचम आपको करकर के करका मासं तो यह के कैसे सोल होता तो ऊसी की मेरे में कुष्चन लिक रहा हूं किक और क्या है कोंभस्चन क्या है क्वेट्टिन a combustion analysis of organic compound a combustion analysis of organic compound a combustion analysis of organic compound it contains 65.44 percent of carbon it contain 65.44 percent of c or carbon it is 5.5 percent of h h or oxygen percentage 29.06 यह है ऑक्सिजिएन का परसंट दो मालिकुलर मास अफ दर कंपाउंड इस एक्सो दस पॉइंट वन फाइव कल्कुलेट मालिकुलर फार्मूला यह कोश्चन जो है पहले भी जो है एंट्री टेस्ट में आया हुआ है उससे पहले भी आया हुआ है तो उन्होंने आप्शन चार ओप्शन कौन से एक दिया था उप्शन ए कि सी शिक्स हेसे ओटू प्शन भी टेशिक्स हेस्ट एची ट्वेलेव और फायव तो यह थे ओप्शन अब इंट्री में तो इतना टाइम नहीं होता कि आप अगर इसा कोई भी कोश्चन आता है किसी भी टेस्ट में आपके तो उसका मास आप कंपाउंड का देखने कि माली कि अब यह चार हमारे पास कंपाउंड दिये में इनमें से हर एक कंपाउंड का मास निकाले जिसका मास एक सो दस होगा वह उसका अंसर होगा तो आप देखें के मैं निकालता हूं यहां पर लिग साड़ मत्सिक्ष्ट का तो एक सिक्स माल्टी बिलाए वाइट टूली पिल्म पिलस हाइडरोजन वन मल्टी फिलाए व्टी बाइब वाइब ऑक्सीजन और старे कि अब दो इन्का जवाबं तो पहले में ही इसका अंसर है अब वन तेंड पॉइंट फिफ्टी और वन फाइब कैसे आया क्योंकि नहीं पूरा लिया है इसी वजह से इसका वन फॉइंट वन फाइव आया है तो यह पहले नमबर के इसलिए दिया हुआ है इन्होंने के आपका जो है टाइम वेस्ट ना हो तो यह हमारे पास था एक प्रोब्लम जो हम जो हम एंट्री के साथ से अब दूसरे भी कोश्चन आ सकते हैं ऐसे नहीं है कि यह कोश्चन कर दूसरे कर शुचन से यह उसाद ओकर कोश्चन आ सकते हैं ए उसकोश्चन हरे बढ़ क्यों को अंगोगत आच सकते हैं चरों के कीजिए अजय कोर्य भें g किया मेलट सुख वर कि शूर्ड वार्मुला पताया बट्रेशित कि है कि एहर इंप फार्मूला कि अब परसंटेज कितना है सलफर का 50 यह आपको पता क्या करना एंपरिकल फार्मूला बता है तो यह कैसे करेंगे तो आपको सबसे पहले मोल रेशो निकलना होगा तो मोल रेशो के लिए हमारे पास क्या सबसे पहले आपको मोल रेशो निकालना पड़ेगा मोल रेशो के लि अब आपको पता है कि आपको सिर्फर करें राउंड आफ करें राउंड आफ के लिए आपको क्या करना पड़े गां ते मौल रेशो निकालेगा अब सबसे समॉट्र का निकालेगे परसंदेज निकलेह पार्मुला है कि मोजरो डिवाय पास्टी अब मोट रिशो मरेपास किया है वन पईंट फाइब तो बंद वाइब फाइब टॉपर का तो बन पईंट प्रोब्लम दिये जाएंगे और कोई भी ऐसे मुश्किल प्रोब्लम नहीं दिये जाएंगे जो आपसे होंगे होंगे ही नहीं तो आज गे लिए इतना काफी है आप जाके प्रेक्टिस करें यह आपका होमवर्क है जो मुझे कमेंट सेक्शन में अंसर चाहिए पी एम सी अगर कोई भी कोश्चन आपको किसी भी टेस्ट में दिया जाएता है तो उसका अफर कंपांड लेने इसे आपको प्रोब्लम हो जाएंगे तो आज के लिए इतना काफी है अब इन्शाला मिलेंगे सुबह दूसरे लेक